2003 के सूपर हिट शो जसी जसी कोई नहीं ने ओडियन्स को काफी इंप्रेस किया था जहां मोना सिंग ने जसी के रोल से टीवी के दुनिया में अपने करियर की शुरुवात की थी जसी के कैरेक्टर को ओडियन्स ने बहुत पसंद किया था और आज भी जसी की छवी लोगों के दिलों में बसी हुई है यहां तक की अक्टरस मोना सिंग के रियल नेम से ज़ादा उन्हें जसी के नाम से जाना जाता है वेल मान लो अगर इस शो का सीजन टू शुरू हुआ तो आम शुर आप जरूर इसे देखने के लिए बेकरार होंगे और ठीक इसी तरह मोना भी इस सीडियल के सीजन टू को लेकर एकसाइटिड है मोना ने एक इंटेव्यू में कहा कि वो जसी जसी कोई नहीं के पार्ट टू के लिए बहुत इगर है उनको पार्ट वन बहुत पसंद आया था और साथ ही उस शो ने उन्हें सब कुछ दिया जो वो चाहती थी और उन्होंने ये भी कहा कि अगर उन्हें इस सीडियल के सीजन टू में काम करने का मौका मिले तो वो जरूर करेंगी वेल अभी एक्ट्रिस कलर्स पर नए सुपरनाच्रल शो में लीड रोल में नज़राएंगी जिसका नाम है कवच काली शक्तियों से जो 11 जून से शुरू होगा इस न्यू शो के दूसरे लीड स्टार्स है विवेक दहिया और महक चहल वेल अपने इस न्यू शो को लेकर मोना बहुत उत्सुक है जहां उनका मानना है कि रोल स्ट्रॉंग होना चाहिए फिर चाहे पॉजिटिव हो या नेगिटिव उन्होंने ये भी कहा कि सुपरनाच्रल, माइतलोजिकल और रियालिटी शोस के आने से आजकल सास बहु सीरियल्स का इंपॉर्टेंस कम हो गया है एक वक्त था जब सास बहु सीरियल्स हर घर का हिस्सा बन गए थे लेकिन आज उन्हें कोई पसंद नहीं करता वेल, हम भी मोना की बात से सहमत है आप कमेंट करके बताइए कि आपको मोना सिंग अज अन अक्ट्रिस कैसी लगती है और उनकी आक्टिंग के प्रती अपने व्यूज हम से शेर करें टेलिविजन के मोर अपडेट्स के लिए देखतर ही हमारा चैनल